आप देख रहे हैं NMT News और आपको रखे सब से आगे मामला मनिपूर के विष्णिपूर जिले में गुरुवार को ससस्तर बलो और मैतेई संदाई के प्रदसन कारियों के बीच हुई जड़प में सत्रे लोगों के गहल होने के दो दिन बाद सामने आया है गटना के बाद इंफाल पूह और इंफाल पस्चिन के अधिकारियों ने शेतर में कानौ और विरस्ता बनाए रखने के लिए पहले घोशित कर्फियों में डील वापस ले ली एतियात के तोर पर दिन का कर्फियों भी फिर से लागू कर दिया गया है ससस्तर बलाव और मनिपूर पुलिस ने जिले के कांगवई और फोगा का चाओ इलाकों में प्रदेशन कारियों को तितर बितर करने के लिए आसू गैस के गोले भी दागे जानकारी के अनुसाई ये घटना तव ही जब मेते महिलाई जिले में एक बेरिकेट शेतर को पार करने का प्रियास करने थी उन्हें असम राइफल्स और रैपिड एक्सें फोर्स ने रोक दिया जिससे समधाय और ससस्ते बलों के बीच पत्राव और ज़ड़ पे हुई गौरतलग है कि पूरोतर राज हिंसा की चपेट में ही जिसमें अब तक सौ से जार लोगों की मौत हो चुकी है और हजारों लोग विस्थापित हुए है